नमस्कार दोस्तों, आज हम बना रहे हैं chana masala, वो भी tiffin के लिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं chana masala बनाना। chana masala बनाने के लिए मैंने लाल चने लिए हैं, जो थोड़े छोटे बारीक साइज के होते हैं, लेकिन इसका टेस्ट जो होता है ना वो बहुत बढ़िया होता है। तो मैंने एक कटोरी चने लिए हैं, उसको रात भर भिगो दिया है। रात भर भिगने के बाद आप देख सकते हैं चने मस्त एकदम बहुत अच्छी तरह से भीग के आए हैं। अभी ये चनों की मुझे सब्जी बनानी है, वो भी tiffin के लिए। तो मुझे ज़्यादा रस्से वाली सब्जी नहीं बनानी है, ग्रेवी जो है ना ज़्यादा पतली नहीं बनानी है। तो मुझे जब चने मैं कुकर में लगाऊंगी तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सारे चने भीग जाए और थोड़ा सा पानी ऊपर रह जाए, इतना ही पानी रखना है। और जब आप कुकर में इसको लगाओगे तो उसके साथ नमक भी ऐड कर देना, तो क्या होगा, चने का टेस्ट जो है ना बढ़िया आ जाएगा। तो मैंने कुकर में तीन सीटी निकाल ली और पाँच मिनट गैस जो है वो सिम पे रखा। उसके बाद आप चने देखते हैं एकदम सॉफ्ट पक चुके हैं। सब्जी अच्छी होने के लिए आपके चने जो है वो सॉफ्ट पकना बहुत ज़रूरी है। मैंने एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल लिया। तेल गर्म होने के बाद उसमें राई डाल दी। राई चटकने के बाद मैंने डाले हैं दो प्याज डाले हैं कट करके बड़े साइज के और फाइनली कट किए हैं। अभी मैं प्याज को अच्छे से भून लेती हूँ। अब हमें हल्का ब्राउन होने तक, रंग आने तक उसको भूनना है। जब प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए तो उसमें डालना है मुझे लहसुन और अदरक का क्रश डालना है। मैंने सात आठ लहसुन की कलियां और आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। वो भी मस्त भुनने दो जब तक उसका कच्चा स्मेल न चला जाए। ये दोनों ही अच्छे भुनने के बाद उसमें डालना है टोमेटो। मैंने तीन मीडियम साइज के टोमेटो लिए हैं और उसका प्यूरी बना के लिया है। आप चाहे तो टोमेटो को बारीक कट भी कर सकते हो, बारीक कट किए गए तो भी चलेगा, बस उसको भी तेल, जब तक तेल नहीं छोड़ते तब तक पकाना है। तो मैंने प्यूरी लिया है, प्यूरी डाल दिया है। प्यूरी को मुझे अच्छी तरह से पका लेना है तेल में जब तक कि वो तेल न छोड़े। अभी ये जल्दी, ये काम जल्दी होने के लिए उसमें थोड़ा सा नमक डालना है और थोड़ा सा शुगर डालना है। शुगर डालने से दोनों काम होते हैं। एक तो आपका जो टोमेटो है ना उसके ऊपर तेल जल्दी आ जाता है और दूसरा क्या होता है जो सारने से अपने टोमेटो का वो बैलेंस हो जाता है। तो मैं थोड़ी सी शुगर डाल रही हूँ, तो थोड़ी शुगर और थोड़ा सा नमक उसमें डाल दो और उसको अच्छी तरह से पकने दो। जब तक ये पकता है तब तक हम ड्राई मसाले निकाल लेते हैं। ड्राई मसालों में मुझे चाहिए एक चम्मच लिया है मैंने छोले मसाला, एक चम्मच लिया है मैंने लाल मिर्च का पाउडर, वन फोर्थ चम्मच लिया है मैंने हल्दी पाउडर, एक चम्मच लिया है मैंने धना जीरा पाउडर और थोड़ा सा कसूरी मेथी।
अभी मेरे टोमेटो जो है आप देख सकते हैं मस्त पक गए हैं, यानी टोमेटो प्याज का जो मसाला है वो मस्त पक गया है। तेल भी छोड़ना शुरू कर दिया है, जबकि मैंने तेल बहुत नहीं ऐड किया था। आपको पसंद है आप ज़्यादा तेल यूज़ कर सकते हो, आपको तर्री वाली भाजी पसंद है तो आप ज़्यादा तेल भी यूज़ कर सकते हो। उसमें मैंने ड्राई मसाले डाल दिए हैं, उसको भी मस्त भून लेती हूँ। मसाले ड्राई मसाले डालने के बाद हमेशा याद रखना गैस की पावर एकदम ही कम करना है, नहीं तो बहुत जल्दी मसाले क्या होते हैं जल जाते हैं। अभी उसमें डाल देने हैं मुझे चने, तो मैंने चने डाल दिए हैं, उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लो। अभी उसमें से मैंने एक चम्मच चने बाजू में रखे थे, उसको मैं मुझे चम्मच की सहायता से क्रश कर लेना है। और अभी मैं tiffin के लिए बना रही हूँ, इसके लिए मैंने बहुत ग्रेवी नहीं बनाई, लेकिन आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप उसमें पानी डाल दो। पानी लेकिन गुनगुना या गर्म ही पानी डालो, ठंडा पानी डालोगे तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसके लिए हमेशा डालो तो गर्म पानी डालो। और ये जो चने निकाले थे हमने बाजू में, उसको क्रश कर लो और उसके साथ मिक्स कर दो। तो दो काम होते हैं अपने उसके साथ, एक तो टेस्ट भी बढ़ जाता है और सेकेंडली अपनी जो ग्रेवी है ना वो एकदम मस्त आ जाती है, यानी ग्रेवी जो है ना थिक बन जाती है। तो मैंने वो भी डाल दिया है और पानी डाला है इसके लिए। इसको बॉईल आने के बाद पाँच से छः मिनट तक फिर से सीम गैस पर उसको अच्छे से पकने देना है, तो टेस्ट अच्छा आएगा। तो मेरे चने तैयार है, तो घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you.